आज हम आपके लिए एक ऐसी कहानी लेकर के आए हैं जो ना ही इस प्रकार की पहली कहानी होगी और ना ही आखिरी, मगर हाँ, इस कहानी से आपको एक प्रेरणा की स्रोत जरूर मिलेगी। तो दोस्तों, ये कहानी है एक ऐसी शख्सियत की जिन्होंने अपनी journey into the stock market एक काफ़ी छोटे स्तर से शुरुआत की एंड अपनी सक्सेस स्टोरी और फॉर्च्यून को इस मार्केट में बिल्ड किया। तो दोस्तों, ये कहानी है राधा कृष्ण शिव कृष्ण दमानी की, जो ना ही केवल एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन है बल्कि एक billionaire stock market trader and investor भी हैं। उनका जन्म 15 मार्च 1954 में राजस्थान बीकानेर के एक मारवाड़ी परिवार में हुआ। उन्होंने अपनी स्कूलिंग मुंबई में ही कंप्लीट किया और फिर यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई से बीकॉम की पढ़ाई करने लगे। बट उन्होंने जल्द ही अपने बीकॉम को ड्रॉप किया और अपने बॉल बियरिंग बिजनेस की शुरुआत की। मगर दमानी जी के पिताजी का देहांत हो जाने के कारण उन्हें ये बिजनेस बंद करके स्टॉक मार्केट में दलाल स्ट्रीट में as a broker and investor काम करना पड़ा। सो, उस वक्त दोस्तों मार्केट्स में मनु मनिक का राज चलता था एंड उन्हीं से आरडी ने स्टॉक्स को शॉर्ट सेल करना सीखा। सो, दोस्तों, हम सभी ने स्कैम 1992 का मूवी वॉच किया होगा। As a trader it's one of the best और I can say favourite movie of many stock market traders. तो उस मूवी में इन दोनों साइड्स को अब काफी अच्छे तरह से दर्शाया गया है कि एक तरफ मार्केट में बिग बुल हर्षद मेहता थे जो हमेशा मार्केट को बाइंग साइड या मार्केट को ऊपर की तरफ ले जाने की कोशिश किया करते थे, एंड अनदर साइड मूवी में बियर्स थे जो मार्केट को हमेशा नीचे की तरफ पुट करके या शॉर्ट करके प्रॉफिट्स को कमाया करते थे। तो मूवी में वो मनु मनिक जी ही उस समय उनके बारे में बताया गया है as a big bear into the market, जो हमेशा मार्केट को शॉर्ट करने का सोचा करते थे। सो उस वक्त राधा कृष्ण दमानी जी भी मनु मनिक जी के साथ थे जो स्टॉक्स को शॉर्ट सेल किया करते थे। तो उन दिनों राधा कृष्ण दमानी उतना ज्यादा फेमस नहीं हुआ करते थे एंड मार्केट को दूर से समझने एंड सीखने की कोशिश किया करते थे। कुछ हद तक स्टॉक्स को शॉर्ट सेल करके प्रॉफिट तो कमा लिया करते थे, बट उन्हें जल्द ही मार्केट में समझ आने लगा कि अगर उन्हें मार्केट में बड़ा पैसा कमाना है, ज्यादा सक्सेसफुल होना है, तो उन्हें अपने खुद के पैसों को ट्रेड एंड इन्वेस्ट करना पड़ेगा। माना जाता है कि Damani ji in the late eighties triple R के नाम से जाने वाले ग्रुप का भी हिस्सा थे, जिनका एक मेंबर राकेश झुंझुनवाला जी भी थे। उन दिनों 1992 स्कैम के कारण राधा कृष्ण दमानी जी के हालात कुछ इस तरह से थे कि उन्हें रास्ते में कटोरा लेकर के बैठना पड़ता अगर हर्षद मेहता का स्कैम एक्सपोज ना हुआ होता तो, ऐसा दमानी जी का कहना है। तो ये खुद दमानी जी के शब्द हैं अबाउट द स्कैम 1992। तो मूवी में भी इस चीज को काफी अच्छे तरह से बताया गया है कि जब हर्षद मेहता मार्केट को अगेन एंड अगेन और ऊंचाइयों पर अगेन एंड अगेन पुश कर रहे थे, उस वक्त जब बियर्स ने मार्केट में पोजीशन को शॉर्ट किया था तो एक पॉइंट ऐसा आ गया था कि market as a trader we know कि अगर आपने फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस को अगर शॉर्ट किया है एंड मार्केट कंटिन्यूअसली काफी ज्यादा मोमेंटम करता है तो एक पॉइंट ऐसा आएगा कि आपकी पोजीशन ऑटोमेटिकली आपको ना चाहते हुए भी पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ करना पड़ेगा, कि लॉसेज इतना ज्यादा हो जाएगा कि वो आपके कैपिटल अमाउंट को भी एक्सीड करेगा। तो इसी तरह के कुछ हालात मार्केट में राधा कृष्ण दमानी जी के थे, बियर्स के थे at the time of the 1992 scam, cause market काफी ज्यादा बुलिश रन या बुल मार्केट फेस में मार्केट परफॉर्म किया। तो जो भी सेलर्स थे मार्केट में लोगों ने शॉर्ट किया हुआ था, उनके हालात मार्केट में काफी ज्यादा खराब हो गए थे। सो ऐसा दमानी जी का कहना है कि अगर 1992 हर्षद मेहता स्कैम एक्सपोज ना हुआ होता तो मार्केट वहां से सेल ऑफ नहीं होता, कि स्कैम एक्सपोजर के बाद अगेन इंडियन मार्केट काफी ज्यादा सेल ऑफ हुआ and again bears came into the good profit. तो ऐसा दमानी जी का कहना है about scam 1992। But during scam 1992 हालात इतने खराब होने के बावजूद भी आरडी ने दूसरों की मदद करना नहीं छोड़ा और उन्होंने स्मॉल स्केल इन्वेस्टर्स के काफी सारे डेप्रिशिएटेड शेयर्स को बाय करके उन्हें इस झंझट से मुक्ति दिलाया। साल 2000 में खरीदे गए वीएसटी इंडस्ट्रीज के शेयर 80 रुपए पर शेयर से 2020 तक बढ़कर के 3600 हो गए। सुंदरम फाइनेंस के शेयर्स जो उन्होंने 270 रुपए पर शेयर खरीदे थे वो 2021 तक बढ़ करके 1800 हो गए। दोस्तों, उनका मेजर इन्वेस्टमेंट है ओवर वर्थ 4000 करोड़, जो कि है एचडीएफसी बैंक में, जो उन्होंने 1995 में 40 रुपीस पर शेयर खरीदा था। ITC, Gillette, 3M India, Blue Dart, India Cement जैसे कई बड़े प्रमुख इन्वेस्टमेंट्स दमानी जी ने कर रखे हैं। सो कुछ इसी तरह दमानी जी ने मार्केट्स में अपना दबदबा बना लिया, बट उनका ये सफर 1980 से 2000 तक का कहां काफी था, उन्हें अभी और ऊंचाइयों पर पहुंचना था। सो स्टॉक मार्केट्स में सक्सेस के बाद दमानी जी ने रिटेल बिजनेस में उतरने का सोचा एंड इसी के चलते उन्होंने अपना बाजार की एक मार्केटिंग की रिटेल फ्रेंचाइजी को खरीदा, बट उन्हें अपना बाजार की मार्केटिंग स्ट्रेटजीज कुछ खास राज नहीं आई। तब जाके उन्होंने भारत में एक retail chain of super markets की स्थापना की, जिसे हम आज डी मार्ट के नाम से जानते हैं। डी मार्ट का पहला स्टोर पवई मुंबई में शुरू किया गया 2002 में और उसके बाद वो कभी रुके नहीं। आज की डेट में पूरे भारत में दो सौ तिरसठ डी मार्ट स्टोर्स हैं एंड इसीलिए दमानी जी को रिटेल किंग ऑफ इंडिया के टाइटल से भी नवाजा गया। एंड आखिरी में डी मार्ट को आईपीओ में लिस्ट किया गया। जैसे कि दमानी जी मार्केट बैकग्राउंड से हैं तो उनके बिजनेस का स्टॉक मार्केट में लिस्ट होना तो तय था। सो डी मार्ट को 2017 में आईपीओ में लिस्ट किया गया पर शेयर प्राइस 299 पर एंड बस 3 साल में ही 299 से 2021 तक शेयर प्राइस बढ़ करके 2900 तक पहुंच गया। डी मार्ट का नेटवर्थ 2017 में अड़तीस हजार करोड़ से जून 2021 तक एक लाख सत्तर हजार करोड़ होने में फिर कहां देरी लगी। आज डी मार्ट एक्सिस बैंक के बाद देश की एटीन्थ मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी बन चुकी है। इसका नेटवर्थ या मार्केट कैपिटलाइजेशन नेस्ले जैसे स्टॉक से भी कहीं ज्यादा है। दमानी जी का पूरा परिवार, उनके भाई, वाइफ एंड तीनों बच्चे किसी ना किसी तरह से डेडिकेटेड है डी मार्ट को और भी ज्यादा ग्रो करने में। दमानी जी की बेटी एवेन्यू सुपर मार्केट्स की डायरेक्टर हैं, जो डी मार्ट की पेरेंट कंपनी है एंड अंठावन परसेंट स्टेक होल्ड करते हैं ब्राइट स्टार जैसे दमानी जी, उनके वाइफ एंड उनके तीनों बच्चे कंबाइनली। राधा कृष्ण दमानी जी उन चंद लोगों में से एक हैं जिन्होंने एक मिडिल क्लास फैमिली से भारत की सबसे अमीर लोगों की लिस्ट में फिफ्थ पोजीशन तक का सफर बखूबी तय किया। और बस यही नहीं, नेटवर्थ यूएस डॉलर 20 बिलियन के साथ उनका नाम फोर्ब्स बिलियनियर लिस्ट में 2022 के अकॉर्डिंग सेवेंटी एट्थ पोजीशन में आता है। उम्मीद है दोस्तों कि दमानी जी की ये कहानी सुनने के बाद आप सभी अपनी जिंदगी को जंग से ज्यादा खेल समझेंगे, जहां पर आप हारने पर कुछ खोएंगे तो नहीं, बट आपके जीतने के चांसेस वहां पर जरूर बढ़ जाएंगे। आज इतनी मुश्किलों का सामना करने के बाद अगर दमानी जी थक के हार मान जाते तो शायद आज हम और आप उनकी ये कहानी नहीं सुन रहे होते। सो दोस्तों, ये थी कहानी billionaire businessman, stock trader and investor Radha Krishna Shiv Krishna Damani ji की। I hope आप सभी ने उनकी इस कहानी को एंजॉय किया होगा। So let me know into the comment section and इस वीडियो को जरूर लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आने वाली वीडियोस का रेगुलर अपडेट आपको मिलता रहे। So see you all into the next video. Till that, bye to all and see ya.